नमस्कार कैपिटल टीवी बिहार देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ अखिलेश पांडे डॉक्टर कुमार विश्वास की पंक्तियां है कि अधूरी एक कहानी के किसी किरदार जैसे हैं जहां खबरे दबावों में हैं उस अखबार जैसे हैं हमें दुनिया ने तो दिल के चुनावों में जिताया है गवर्नर के यहां बंधक मगर सरकार जैसे हैं बिहार की सियासत में अक्सर पाला बदलने वाले सियम नितीश कुमार एक बार फिर से चर्चा में बन गए हैं और उन्हीं पर ये पंक्तियां विल्कुल सठीक बैगती हैं वो दोबारा से अपने एक वाकिये को लेकर इस समय चर्चा में बने हुए हैं लगवग पांच महीने पहले उन्होंने एक ऐसा काम किया था जिसके बाद एक बार फिर से उन्हें उस काम को दोहराने की वज़े से एक बार फिर से चर्चा में ले लिया गया है और इसके साथ ही बिहार के सियासी जगत में भी बताने की कोशिश की जा रही है कि भाई हम तो छोटे हैं असली बड़े भाई तो भाजपा और देश के मुखिया ही हैं आखिर बिहार के मुखिमंत्री नितिश कुमार ने ऐसा क्या कर दिया कि जिसको लेकर चर्चा तेज हो गई है कि अब शायद बिहार सियम अगले साल अपनी नईया के खिवया को मनाने का काम शुरू कर चुके हैं और बता दिया है कि सरकार आप ही हमारे बड़के भाईया हैं बोले तो बिग बी जानिये क्या है पूरा मामला हमारी स्पेशल रिपोर्ट में दरसल कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बिहार के दरभंगा पहुचे हुए थे जहां उन्होंने सीम नितीश कुमार के साथ बिहार के दूसरे एम्स हॉस्पिटल की आधार शुला रखी और साथ ही 12,000 करोड रुपए से अधिकी विभेन योजनाओं का शुला न्यास और लोकार पन किया वहीं इसके साथ ही पीम मोदी ने 398 करोड रुपए की लागत से बनने वाली दरभंगा बाइपास रेल लाइन का भी वर्चुली उद्खाटन किया और पीम मोदी ने मंच से ही जंजार पुर लोकाहा बाजार ट्रेन को हरी जंडी दिखा कर रवाना भी किया और बिहार कोकिला शारदा सिन्हा को श्रधानजली भी अरपित की लेकिन वहीं इसी बीच मंच पर कुछ ऐसा हुआ जो चर्चा का विशय बन गया है अपना भाशन देने के बाद पुना मंच की और वापस आते हुए सीम नितीश कुमार ने प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के बगल में लगी अपनी कुरसी पर बैठने की पजाय वो आगे बढ़ते उससे पहले ही प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने उन्हें उनकी कुरसी पर बैठने का इशारा भी किया मगर सीम नितीश कुमार दोनों ही हाथों को फैला कर पीम मोदी के पैर अचानक से छूने लगते हैं और उन्हें प्रणाम करते हैं इस पूरे कारिक्रम से जुड़ा हुआ ये वीडियो सूशल मीडिया पर काफी तेजी से वारर हो रहा है जिसमें प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी का पैर सीम नितीश कुमार छूते हुए नजर आ रहे हैं वहीं आपको बता दें कि ये कोई पहला मौका नहीं है जब सीम नितीश कुमार ने प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के पाउँ चुए हैं बलकि इससे पहले भी उन्हें आज से लगभग पांच महीने पहले भी प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी का पाउँ सामोहिक रूप से छूते हुए देखा गया था दरसल आज से लगभग पांच महीने पहले जब लोगसभा चुनाओ 2024 के परिणाम आये थे तो उसके बाद दिल्ली में हुई 8 जूल को NBA के घटक दलों की बैठक में जब प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को संसदी दल का नेता चुना गया था तो उस दोरान इस गढ़वंदन के कुल 13 निताओं ने अपना भाशन दिया था लेकिन उस समय सबसे अधिक चर्चा सीम नितीश कुमार के भाशन की हुई थी और साथ ही उनका एक वीडियो भी वारल हुआ था जिसमें मंच से भाशन दे कर मंच की तरफ वापस आते हुए उन्होंने PM मोदी के पैर चुने की कोशिश की थी हलांकि उस समय जैसे ही सीम नितीश कुमार प्रदानन्तरी नरेंद्र मोदी का पैर चुने के लिए आगे बढ़े थे उस समय पीम मोदी ने उन्हें रोक लिया था और फिर नितीश कुमार ने उन्हें सिर जुका कर उनका अभिवादन किया था सिर्व इतना ही नहीं बल्कि चित्रगूप्त पूजा के मौके पर कुछ दिनों पूर्वत तीन नवंबर को सीम नितीश कुमार ने राजसभा के पूर्वसांसद आरके सिनधा के भी पाऊच हुए थे हुए भी नजर आये थे गौरतलब है कि अगले साल यानि 2025 में बिहार विधान सभा का चुनाओ होने वाला है और उस चुनाओ में भाजपा और जे डियू एक दूसरे के साथ मिलकर एक दूसरे के सहारे अपनी नौका को पार करने की फिराक में लगे हुए हैं और उसी की कोशिश में भी लगे हैं और इसी के चलते लगातार बिहार में किंदर सरकार की और से विभिन्न यूजनाओं का शिलान्यास और लोकारपन करने के साथ-साथ विषिश बजट भी दिया जा रहा है वहीं अगले साल होने वाले चुनाओं के लिए इस बार पुरानी पार्टियों के साथ-साथ नई पार्टियों की भी बिहार में एंट्री हो चुकी है ऐसे में निश्चित रूप से दो हजार पच्चिस का बिहार विधान सभाच चुनाओं काफी दिल्चस्प होने वाला है वैसे आप को क्या लगता है बिहार के सीम नितीश कुमार जो पीम मोदी के पाउं बार बार पकड़ रहे हैं उसके पीछे का असली राज क्या है इस बारे में हमें अपने विचार अपने कॉमेंट्स के माध्यम से जरूर बताईएगा फिलाल अभी के लिए बस इतना ही फिर मुलाकात होगी बिहार की किसी और खबर किसी और मुद्दे के साथ तब तक के लिए मुझे अनुमत्ती दीजे और बने रहे है क्याप्टन टीवी बिहार के साथ धन्यवाद नमस्कार